हेलो एब्रीबन माइन इस हिमाई शुरूंबर तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगी कैसे हम डेडिंग व्यू में मल्टिपल चाट लियाओ फीचर को यूज कर सकते हैं वो भी बिल्कुल फ्री में और लाइफ टाइम के लिए तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले आपको एक ब्राजर डावलोड करना है जिसका नाम है जायू को मुझन से टावल्ड करना है जंह और इस यहां से चलते ह sauna उसे ओपन करते तो फिर आपको यहां पर आने के बात रदेंग्यों सच करना आब अगर आपको लॉग-इन नहीं है आप प्लीज जीमेल से लॉग-इन कर लीज़े ताकि आप पूरा एक्सेस कर पाएं ट्रेडिंग व्यू को जो हम बात कर रहे थे कि मल्टिपल चार्ट लियाउट फीचर को उसे हम इस्तमाल कहां पर करते हैं यह फीचर हम लोग का इंटर डेयाफि स्केल्पिंग में काम आता है हम लोग को तब मल्टिपल टाइम फ्रेम अनलसिस करनी होती है कि मल्टिपल आपको देखना होता है कि पांच मिनट में कहां पर रेजिस्टेंस बन रहा है 15 मिनट पर कहां पर सपोर्ट रेजिस्टेंस बन सकता है और 30 मिनट में तो आपको ये multiple time frame analysis में काम आता है तो हम देखते हैं कि multiple chart layout feature को हम कैसे इस्तमाल कर सकते हैं free में सबसे पहले आपको ये link copy कर लेना है link copy करने के बाद आप maximum 8 taps तक खोल सकते हो तो हम क्या करते हैं 4 tap पे खोलते हैं इसको first पे copy paste और मैं यहापर लेता हूं one hour का time frame एक second tap खोलेंगे हम कि यहापर मैं लेता हूं 15 minutes का time frame और third tap पे मैं यहापर लेता हूं 5 minutes का time frame अब आपको ये सब करने के बाद आपको first tap पे click करना है और shift को press करना है और इन सब को select कर लेना first one second third fourth और fourth करने के बाद आपको राइट क्लिक करना है राइट क्लिक करने के बाद आपको एक option आ रहोगा है टाइल four taps अब आपको इस पर क्लिक करना है तो आप देख सकते हैं कि आपका जो four screen के setup है without किसी रुपए के और किसी भी hack लगाए आपका यह four screen setup चल दा है अगर आपको इससे टू स्क्रीन पर करना हो आप एक पैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू